शहर में अकेलापन मार देता है और गांव में भूख मार देती है। मानो हम जीने के लिए नहीं, मरने के लिए बने हों। गांव और शहर के बीच ऐसी सड़क तो होनी ही चाहिए जो पेट और मन दोनों को जोड़ती हो। प्रणाम। आज हम यानी Soch india आपको मन और पेट की दुर्दशा का साक्षात दर्शन कराएंगे। आज हम आए हैं पश्चिमी दिल्ली के रोशनारा रोड स्थित shelterhome में, जहां आश्रय अधिकार अभियान नामक संस्था दिल्ली सरकार के श्रम मंत्रालय के तत्वाधान में संचालित कार्यक्रम भिक्षावृत्ति निवारण परीक्षणशाला चला रही है, जिसके तहत दिल्ली सरकार का ध्येय है कि वो भिखारियों को भिक्षावृत्ति से बाहर निकालकर उनको रोजगार ट्रेनिंग देकर समाज के मुख्य धारा में ला सके। सराहनीय प्रयास है। हम देर से जागे पर जागे तो सही। दिल्ली सरकार के समाज कल्याण विभाग की सर्वे की माने तो 20,719 भिखारियों की पहचान हुई है, जिसमें 10,987 पुरुष और 9,541 महिलाएं शामिल हैं। ये दिल्ली में भिखारियों का सरकारी आंकड़ा है।
मेरा नाम संजय कुमार है।
अच्छा, पहले क्या करते थे?
पहला मैं गांव से आया था यहाँ कमाने के लिए। लॉकडाउन लग गया, काम भी नहीं मिल रहे थे, बैग वगैरह चोरी हो गए थे हमारे स्टेशन पे आते ही।
ठीक है।
काम नहीं मिलता तो मैं चला जाता था, कुछ हनुमान मंदिर है ये पुश्ते पे, हाँ वहाँ चला जाता था, कभी मांग के खा।
हाँ, सीपी में। सीपी वाले हनुमान मंदिर की बात।
हाँ हनुमान मंदिर, हाँ जी हाँ जी, वहाँ जाते थे, खाना पीना खा लेते थे। पैसे ज़रूरत होती कि क्या मिल जाते, दस बीस दस दस बीस रुपये मांग लेते थे, हाँ खाने पीने के लिए।
मजबूरी में भिक्षा भीख मांगना पड़ता।
फिर हमने वहाँ से आए यहाँ, देखा हमारे शरीर के बहुत लोग भाई लोग थे, देखा तो अच्छा व्यवस्था है। फिर हम भी रुक गए, बोले सर हम यहीं रहेंगे। बोले ठीक है आप रहोगे तो हम आपको पेंटिंग सिखाएंगे। पेंटिंग सिखा रहे हैं अभी।
अच्छा, कुछ सीखा आपने?
हाँ जी, पेंटिंग का अभी परसों काम करने गए थे, पेंटिंग का मिल गया था दिहाड़ी।
अच्छा, दिहाड़ी मिल गया?
हाँ परसों मिल गया था, ती, तीन सौ रुपये लाए।
कितना मिला? मेहनत की कमाई कैसी लगी?
बहुत अच्छी लगी। फ़ोन भी लाए सर, फ़ोन भी लाए हैं जी, फ़ोन भी लाए हैं, टच वाला लिए, सिम भी इनकी आईडी से दिलाए हमने जी।
फोन लाए? अच्छा, दिखाएं फोन। अच्छा, फोन लाए हैं। देखने और दिखाने आया था दिल्ली सरकार की भिक्षा मुक्ति पहल, पर दिख गया अभागा पिता और रैन बसेरे में जिंदगी गुजर बसर करता भारत का लाजवाब चित्रकार। आप खुद ही देखिए और महसूस कीजिएगा।
मैं कैलाश अग्रवाल और हरियाणा में चरखी दादरी एक छोटा सा शहर है हरियाणा में, मैं वहाँ का रहने वाला हूँ।
जी। जी।
और मेरे दादाजी लाला चरनजी लाल अग्रवाल वहाँ के मशहूर रईसों में गिनती होती थी किसी टाइम में।
जी। अच्छा, हाई सेकेंडरी।
और फिर मैं शेयर ब्रोकर रहा हूँ,
अच्छा, कहाँ काम करते थे?
मैं दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज में शेयर शेयर ब्रोकर रहा हूँ मैं।
हाँ।
और मेरा बहुत अच्छा बिजनेस रहा है। 92 में हर्षद मेहता कांड हुआ था एक, हाँ जी, उसने 6000 करोड़ का घोटाला किया था।
जी जी, हर्षद मेहता। हाँ।
तो जब उनके यहाँ छापा पड़ा, बॉम्बे के थे ब्रोकर, तो मार्केट क्रैश हो गई एकदम। जो सौ रुपये का रेट था पच्चीस रुपये रह गया। जैसे मैंने पार्टियों के लिए शेयर परचेज कर रखे हैं, सबने हाथ खड़े कर दिए भी हम नहीं लेते।
ठीक है। हाँ।
मुझे एक रात में आठ करोड़ का नुकसान हुआ था।
अच्छा।
फिर उसके बाद जैसे तैसे संभले, फिर सन 2000 में केतन पारेख कांड हुआ, उसमें मेरा ऐसे ही कसर पूरी कि मेरा मकान, गाड़ी, ज्वेलरी सब कुछ।
हाँ। कहाँ कहाँ घर कहाँ था?
घर था मेरा यहाँ पर गुप्ता कॉलोनी में, राणा राणा प्रताप के पास गुप्ता कॉलोनी में।
अच्छा बच्चे उच्चे हैं?
मेरा एक बेटा है, उनतीस साल का हो गया, वो नौकरी करता है।
वो क्या करते तो आप उनके साथ नहीं रहते?
नहीं, मैं अलग रहता हूँ। मेरे को अभी चार साल, साढ़े चार साल से मैं अलग रह रहा हूँ।
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ऐसी क्या मजबूरी होगी कि पिता रैन बसेरे में रहे और बेटे के साथ मजबूरी हो?
मजबूरी ये है कि उसके पास एक कमरा है और अपनी फैमिली के लिए
हाँ। पत्नी को रख सकता पिता को नहीं रख सकता?
देखो, बड़े होने के बाद तो ये संसारिक है, इसमें रिटायर होने के बाद नहीं, मुझे कोई शिकायत नहीं है।
आपको शिकायत नहीं है वो मैं समझ सकता हूँ लेकिन वो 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 अपने धर्म का निर्वाह नहीं कर रहा।
मैं खुद अलग हुआ हूँ। उसने उसने मुझे अलग नहीं किया, उसने मुझे अलग नहीं किया, नहीं वो अपना धर्म का निर्वाह कर रहा है। मैं उससे अलग अलग खुद हुआ हूँ मैं कि भी तुम अपने कमाओ खाओ खुश रहो।
क्या कर रहा है? कमाल के पिता हैं। सबसे पहले तो आप कमाल के पिता मैं हालाँकि सहमत नहीं हूँ उस बात से कि एक बेटा इतना मजबूर नहीं हो सकता कि पत्नी रह सकती हो और पिता रैन बसेरे में रहे।
ये देखो, ये एक तो संसारिक है, ये तो आजकल मेरे साथ नहीं, नब्बे परसेंट घरों में, अच्छे अच्छे घरों से यही है कि जब
सर वो घर अच्छे नहीं हो सकते जिसका पिता रैन बसेरे में रहे।
बड़े बड़े जो लोग विदेशों में रहते हैं, ये तो है।
वो बड़े भी नहीं होंगे सर अगर उनका पिता रैन बसेरे में रहे।
हाँ, मैं उन मैं उसने मुझे अलग नहीं किया, मैं खुद अलग हुआ। मैंने कहा भी तुम अपनी फैमिली के साथ खुश रहो, क्योंकि हम तो बूढ़े हो गए हैं।
सर आप बचा लीजिए पिता पिता धर्म निभा लीजिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मेहरबानी।
लेकिन धन्यवाद सर। है कि आप यहाँ shelterhome में
हाँ ऐसा है। अ, मेरे पास बेटा नहीं है बीवी ऊपर पहुँच गई बीस साल पहले।
अच्छा ठीक है।
बेटियाँ हैं शादियाँ करती हैं।
ठीक है।
लड़कियों के यहाँ रहना नहीं चाहता।
घर वर है अपना?
आ, घर है वहाँ पे खुर्जे में बल्कि इकला मैं करूँगा क्या मन नहीं लगता इकले का।
हाँ हाँ।
और यहाँ मन लगा रहता है सब लोगों में।
हाँ ये बड़ी अच्छी बात आपने की।
हाँ क्यों?
तो इन्हीं को ले चलिए खुर्जा।
हाँ बिल्कुल। <laughs> नहीं तो मैं चित्रकार हूँ आर्टिस्ट हूँ।
अच्छा तो इनको कुछ सिखाइए ना।
हाँ तो खुलवाओ मैं अभी सिखाता हूँ शुरू करता हूँ।
हाँ हाँ ये इनको सिखाइए। ये देखिए ज़िंदा दिली है आपकी।
हाँ। हाँ।
मतलब सब कुछ के बाद भी इनके बस एक अकेलापन बांटना है।
नहीं नहीं देखो हाँ फाइन आर्ट मुझ पे मॉडर्न आर्ट मुझ पे कॉमर्शियल आर्टिस्ट मतलब तीनों का मास्टर हूँ हाई स्कूल बस सिर्फ़।
जी। क्या बात। पढ़ाई कहाँ तक किया आपने? सिर्फ़ हाई स्कूल।
हाँ प्राइवेट सीखा था मैंने।
बच्चियों को अच्छे घर में शादी वादी सबकी?
हाँ बहुत अच्छे घर में है सब टॉप के में।
तो आप जीवन भर आपने किया क्या जो जीवों को उपार्जन के लिए?
आ, अब तक सोलह साल की उम्र से कमाया है सब बच्चों के लिए कर दिया।
क्या क्या था रोज़गार का माध्यम?
मैं आर्टिस्ट था चित्रकार था बाहर पेंटिंग जाती थी देश विदेश में।
अच्छा। अच्छा।
हाँ मैंने स्पेन में बहुत पेंटिंग भेजी है।
तो फिर सरकार तो सरकार के लिए तो आप हीरे हैं।
हाँ बहुत अच्छी पेंटिंग बनाई है मैं कैलेंडर आर्टिस्ट भी हूँ।
तो कुछ पेंटिंग वगैरह दिखा सकते हैं अपनी?
ना आ,
सभी किंतु परंतु के बाद भी जो लोग इस पुनीत कार्य में सम्मिलित हैं, उनको साधुवाद। मैं बात कर रहा हूँ आश्रय अधिकार अभियान संस्था में बतौर प्रोग्राम ऑफिसर पद पर कार्यरत नवनीत सिंह जी की।
मेरा नाम नवनीत सिंह है और मैं आशा अधिकार अभियान से हूँ और करीब 18 साल से पिछले जुड़े हुए हैं संस्था के साथ हम लोग। नहीं, ये ये हम चला रहे थे, सिर्फ शेल्टर नहीं चला रहे थे। हमारा शुरू से 2000 से रहा है कि हमारा बाहर भी एकदम फील्ड में भी लोगों से जुड़े हुए हैं हम।
कौन कौन सा स्किल सिखा रहे हैं आप, आप इनको
ये अभी पेंटिंग का हमारा चल रहा है वो, और आगे प्लम्बरिंग का और मोबाइल रिपेयरिंग का, इलेक्ट्रिसिटी का, आगे आगे जैसे जैसे ग्रुप हमारे बनते जाएंगे वो रेगुलरली चलता जाएगा।
आज कितने ग्रुप हैं आपके पास आज के डेट में?
आज हम भी हमारे दो, एक ग्रुप पहले निकला है, एक ये अभी चल रहा है ये, उसके बाद एक नया ग्रुप आगे तेरह लोग।
तो एक ग्रुप में कितने होते हैं?
एक ग्रुप में पंद्रह भी होते हैं, बीस भी होते हैं, वो उस पर डिपेंड करता है कि जैसे जैसे लोग आते जाए। मतलब
मतलब आप पंद्रह भीख मांगने वालों को स्किल दे के पेंटिंग का पच्चीस नहीं, जो एक बैच निकल चुका है, हाँ, तो वो पंद्रह का था या पच्चीस का?
हाँ जी, अब अभी पच्चीस है, अभी पच्चीस है। हाँ, एक बार निकला पच्चीस, पच्चीस, पच्चीस था वो जी।
पच्चीस का। तो मतलब पच्चीस भीख मांगने वालों को आपने पेंटिंग पेंटिंग ना, पेंटिंग का काम दे के सिखाकर और उनको अब मेन स्ट्रीम में ले आए हैं, मुख्य धारा में।
जी। जी। जी जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत बहुत बधाई।
अब ये जो है, अब ये मुद्दा भिक्षावृत्ति वाला जो है, एक ये क्या कह सकते हैं आपके खतरनाक चीज़ है, या मतलब बहुत पीछे वाली स्टेज है, बहुत निचली स्टेज है, जहाँ पे लोगों का जीना दूभर है। तो उस पर काम करना बहुत ज़रूरी था। सरकार ने भी साथ में साथ दिया और सरकार ने ये काम शुरू करवाया, ये वो बहुत अच्छी बात है।